तो मैं इससे तोड़कर दिखाता हूं यह देख सकते हैं कितने बढ़िया हमारे कुकीश बेखोकर निकले हैं और बहुत यादा खस्ता और टेस्टी कुकीश हैं तो आप इन्हें जरूर एक बार ट्राइ करना आज हम बनाने वाले हैं healthy और टेस्टी वाले ओर्स कुकीश बैक तो हमें ओट्स वाले बिस्किट बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना हुगा better टो बर मेरे पास यहाँ पर सबोरा का पुरा सबकते और पूरा का पूरा गया हूं कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है तो इसके बाद हम इसमें डालेंगे सुगर पाउडर आपको इसमें है 50 ग्राम और उसके बाद इन दोनों को जो है हम आपस में यह तरीके से से तरीके से यह क्रीमी फॉम में ले आएंगे तो इस तरीके से जो है आपको बटर और चीनी को आपस में मिक्स करने के बाद इसे सॉफ्ट कर लेना है इस तरीके से जैसे मैंने किया है आप देख सकते हैं और उसके बाद हम इसमें डालेंगे मिल्क मिल्क आपको इसमें डालना है 20 ग्राम बट यह मैंने 20 ग्राम लिया है बट हम इकठे इसमें नहीं डालेंगे इसमें हमें थोड़ा सा पहले डालना है और इसके बाद हैंड बीटर से हम इसे इस तरीके से मतलब कि और ज्यादा सॉफ्ट करेंगे इसे एलेक्रिक बीटर का भी यूज़ कर सकते हो यहां पर आप थोड़ा थोड़ा करके आपको जो है इसमें 20 ग्राम जो मैंने मिल्क लिया था वो सारा का सारा इसमें एड कर देना है तो मैंने इसमें सारा का सारा जो है 20 ग्राम मिल्क एड करने के बाद मैं इसे फैंट चुका हूँ और उसके बाद हमें इसमें डालना है 10 ग्राम मिल्क पाउडर 1 by 4 टीस्पून आपको इसमें बैकिंग पाउडर डाल देना है अभी मैंने इसमें 20 ग्राम मिल्क डाला है बट अगर जरूरत पड़ेगी तो हम थोड़ा सा मिल्क इसमें और डालेंगे उसके बाद हम इसे अच्छे से जो है इसमें मिक्स कर लेंगे मिल्क पाउडर और बैकिंग पाउडर को जो है अच्छे से इसमें मिक्स करने के बाद इसमें आपको डालना है आटा आटा आपको इसमें डालना है 50 ग्राम और उसके बाद इसमें आपको डालना है 50 ग्राम ओट्स और फिर हम इसे हाथ से mix करके इसका डो ready कर लेंगे तो हमने अपना डो ready कर लिया है mix करने के बाद यह देख सकते हैं आप और उसके बाद हम इसके cookies बनाएंगे तो cookies बनाने के लिए आपको एक कटोरी में थोड़ा अलग से आटा ले लेना है आपको उसके बाद हम इसके piece बनाएंगे थोड़ा सा आटा आपको ले लेना है उसके बाद आपको ट्रे पर इस तरीके से डश्ट कर देना है ताकि जो हम biscuit का weight करें तो हमारा जो biscuit है वो हमारे ट्रे के उपर चिपके ना तो हम इसे weight करके इसलिए बना रहे हैं क्योंकि जो हमारा biscuit bake हो तो एक तरीके का bake हो हर biscuit में बरावर कलर आए तो मैं एक biscuit का वजन रख रहा हूँ 20 ग्राम का उसके बाद हम इसे हाथों से इस तरीके से गोल कर लेंगे सारे पीस में फटा-फट इसी तरीके से weight करके रख लेता हूँ तो हमने अपने सारे के सारे cookies बेट करके रख लिए हैं तो आब हमें क्या करना है अब हमें एक दूसरी ट्रे लेनी है और इस ट्रे में हम थोड़ी सी जो है दबा देना है इस तरीके से हलका प्रेस करना है ज्यादा नहीं इस तरीके से जो है आपको लगा लेना है आप चाहो तो अलसी लगा सकते हो यह optional है अगर आपकी इच्छा है तो लगाईए नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है तो मैं फटा-फट से इसी तरीके से जो है अलसी ल रख लिए हैं यह 11 पीस बिस्किट बने हैं मैंने आपको छोटी बताई है बट अगर आप बड़ी रेश्पी बनाना चाहते हो तो आप इसी रेश्पी को जो है डबल करके बड़ी रेश्पी बना सकते हो और अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे इस्टाग्राम पर म मिट के लिए और मेरा ओवन प्रेहिट हो चुका है तो मैं इसे फटाफट डाल देता हूं वेख होने के लिए मैं आपको इसे तोड़ कर दिखाऊंगा क्योंकि कोई भी कुकी जब आप गरम गरम निकालते हो तो नरम होते हैं ठंडे होने के बाद ही वो जो है क्रिस्पी और खस्ता और हाड होते हैं तो अब हम इन्हें थोड़ा ठंड़ा हो जाने देते हैं उसके बाद आपको हम मैं आपको कुकी से तोड़ कर दिखाता हूं और कितना जो है मैं आपको दिखाता हूं यह पूरी तरीके से बेख हो चुका है तो मैं इसे तोड़ कर दिखाता हूं यह देख सकते हैं कितने बढ़िया हमारे कुकी बेख होकर निकले हैं और बहुत यादा खस्ता और यही है?